नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज हम बात करने जा रहे हैं Israel की, फिलिस्तीन और Israel नहीं, Israel की, क्योंकि Israel में जिस तरह से बड़े पैमाने पर नेतन्याहू सरकार के खिलाफ आंदोलन चल रहा है, लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर हैं और उनका कहना है कि नेतन्याहू जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ पार्लियामेंट को खड़ा कर रहे हैं और सारे अधिकार पार्लियामेंट को दे रहे हैं खुद को बचाने के लिए, वह Israel के लोकतंत्र के लिए बहुत ही खतरनाक घड़ी है। सवाल यह है कि Israel में जो प्रोटेस्ट चल रहा है, क्या इसका असर बाकी दुनिया पर भी पड़ेगा? क्योंकि पहली बार अमेरिका खुलकर Israel में नेतन्याहू सरकार के खिलाफ बोल रहा है। क्या है इसके पेचोखम, इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज हम आपके साथ बात करेंगे Israel के बारे में। फिलिस्तीन और Israel नहीं, सिर्फ Israel के बारे में। और जैसा हमारा दर्शक देख सकते हैं, वहां पर बहुत बड़े पैमाने पर प्रोटेस्ट चल रहे हैं और ये जो पूरा क्राइसिस है तकरीबन सात महीने पुराना है। 24 जुलाई को जिस तरह से नेतन्याहू सरकार ने बिल पारित किया, जिसके आधार पर सुप्रीम कोर्ट को जो अधिकार थे वो पार्लियामेंट के पास आ गए, विस्फोट जमीन पर आ गया है। ये जो सीन है, ये जो परिदृश्य है, Israel में लड़ाई किनके किनके बीच चल रही है, यह समझना बहुत जरूरी है।
आप जो पूछे आपने, ये ख़ास तौर से तीन चार महीने की क्राइसिस है। पहले भी इस तरह का विस्फोट हुआ था। उस वक्त जो सरकार है, नेतन्याहू बेन गवीर की सरकार है, थोड़ी पीछे हट गई थी, पर जो ही थोड़ी सी शांति आई, फिर पार्लियामेंट में ये आया और जो विस्फोट पहले हुआ था वो फिर वही विस्फोट देखने को मिल रहा है। बड़े पैमाने पे इस बार जो जूइश पॉपुलेशन है उन उनके अंदर ये संघर्ष चल रहा है कि Israel कौन से रास्ते पे जाएगा। ये फिलिस्तीनी जनता इस पे इन्वॉल्व नहीं है और यह चीज़ जो है पहली बार हुआ है कि Israel की स्टेट की जो संकट है वो जूइश पॉपुलेशन के बीच में से हो रहा है। तो सवाल यह है कि क्या वजह है कि जूइश पॉपुलेशन जो कि फिलिस्तीन के इशू पे तो एक तरफा चलते हैं,
सारे के सारे लोग फिलिस्तीन पे जो हमला चल रहा है उसमें Israel सरकार के साथ ही खड़े हैं,
कमोबेश खड़े हैं, ठीक है ना, कभी कम कभी ज़्यादा, पर सबके अगर देखें तो उसमें से कुछ पार्टियों को छोड़ के, बहुत छोटे छोटे पार्टियां हैं, उनको छोड़ के जो वामपंथी अपने आप को घोषित करते हैं, ऐसे छोटे छोटे पार्टियों के साथ छोड़ के, ये तो जो वहाँ पर फिलिस्तीनी पॉपुलेशन जो 48 Israel के अंदर थे, जो लाइन जो खींचा गया उस वक्त उसमें वो उधर थे, तो उनके कुछ इजरायली बॉर्न अरब अरब्स के उनको संज्ञा दी जाती है, वो लोगों की भी पार्टी है।
जी।
इनके अलावा सब इसमें Israel में सहमति थी कि हम एक साथ मिलके Israel जू स्टेट एक बनाएंगे। तो अब जो जू स्टेट जो बनाने की बात हो रही, इसमें जो मतभेद हुआ है इसके दो वजह है। एक तो है कि रिलीजियस पार्टीज़ की जो मांग रही है, जिसको हम रिलीजियस पार्टीज़ कहेंगे, ये एक्चुअली बहुत ही राइट विंग फाशिस्ट किस्म की पार्टियां हैं। उनको कहना है कि फ़िलिस्तीनी पॉपुलेशन को वेस्ट बैंक से निष्कासित करके पूरा सेटलर्स वहाँ बसाए जाए और ज़मीन उनके पास दे दी जाए।
जी।
तो ये जो है अगर करना चाहे तो Israel की जो अंतर्राष्ट्रीय एक क्या कहेंगे एक पहुंच है, ख़ास तौर से यूरोप और अमेरिका में, उस पर काफ़ी नुकसान पहुंचेगा। इसीलिए वो अभी तक कोई करने के लिए तैयार नहीं थे। वो करना चाहते इस चीज़ को, पर धीरे धीरे, एक कदम दो कदम, एक साथ नहीं करना चाहते।
जी। हम्म।
और जो यहाँ पर जो बेन गवीर जैसे शख्स हैं, उनका कहना है कि पूरी एक तरफा मार करके इनको एक पूरी पूरी तरह से एक एपर एपर्थाइड स्टेट बनाए ताकि इनको वहाँ से हम खदेड़ सकते हैं और उसकी ज़मीन छीन ले।
पूरी तरह से खत्म कर देना चाहिए। जी। जी।
तो उनकी ज़मीन इनके पास न रहे, अब वो क्या करेंगे नहीं करेंगे हमारी दिक्कत नहीं है।
जी।
तो ये जो चीज़ थी, ये जो दरार है, ये दरार पहली बार हम देख रहे हैं।
हम्म।
इस दरार और इश्यूज पे भी निकल के आया है, ख़ास तौर से कि जो सुप्रीम कोर्ट के पास अधिकार थी पहले, ताकि वो ऐसे चीज कानून जो उनको लगता था सही नहीं है उसको नकार सकते थे, वो बात ख़त्म हो गई है।
जी। नकार सकते थे। जी।
पार्लियामेंट में, इनकी पार्लियामेंट में जो पारित हुआ है, ये कानून पारित पारित हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो है पार्लियामेंट की अधिकार होगा चीज़ों को रद्द करना, ये तो चीज़ों को अमल में लाना, ये सुप्रीम कोर्ट उस पर हस्तक्षेप कर नहीं सकता।
जी। नहीं कर सकता। जो खबरें आ रही हैं, जो हम दर्शकों के साथ साझा भी करना चाहते हैं, जो दिखाई दे रहा है कि किस तरह से बड़े पैमाने पर वहां पर हिंसा का माहौल है, बड़े पैमाने पे लोग सड़कों पे उतरे हुए हैं और जो संघर्ष चल रहा है वो संघर्ष बुनियादी तौर पर Israel का जो अभी तक का ढांचा है, क्योंकि दर्शकों को ये भी हम बता दें कि Israel एक ऐसा देश है जहां कोई संविधान नहीं है। वहां पर सुप्रीम कोर्ट के पास एक शक्ति है जिसमें वो रूल दे सकता है, पार्लियामेंट को भी दिशा निर्देश देता रहा है। और Netanyahu पिछले सात महीनों से संघर्ष कर रहे हैं और हमारे दर्शक देख सकते हैं कि ये जो प्रोटेस्ट की खबरें हैं तमाम जगहों पर, वो बता रही हैं कि लड़ाई जो है बहुत तेज़ी से सड़कों पर है। ये जो लड़ाई प्रबीर दिखाई दे रही है, जो करीब हज़ारों की संख्या में लोग उतरे दिखाई दे रहे हैं, इनमें दो जो सेक्शंस हैं जिसका ज़िक्र आपने किया, मैं चाहती हूँ कि थोड़ी सी हम उस पर भी बात करें, क्योंकि Israel में एक तो तरीका ये भी है कि कंपलसरी मिलिट्री ट्रेनिंग है, जिसमें सबको 18 साल के बाद जाना पड़ता है, तीन साल मर्दों के लिए और दो साल महिलाओं के लिए। उससे कुछ लोग बाहर हैं, वो भी एक लड़ाई है जो रिजर्विस्ट, आर्मी रिजर्विस्ट के बीच में है। ये जो संघर्ष है, ये कौन लोग हैं जो सड़कों पर उतरे हुए हैं? क्योंकि सरकार वहाँ Netanyahu की है, बेन-गवीर उसमें साझेदार हैं।
देखिए, Israel की जो स्टेट है, इस पे दो शक्तियाँ हमेशा रही है। एक तो है ऐसे शक्तियाँ जिसको हमारे भाषा में फाशिस्ट शक्तियाँ कहेंगे, जिनके ये कहना, जिनको ये कहना है कि और किसी शख्स का Israel के अंदर कोई अधिकार नहीं होनी चाहिए, सिर्फ जो जूइश जूज हैं उन्हीं की सिर्फ अधिकार होना चाहिए। तो ये दूसरे देशों का अंतर्राष्ट्रीय यूनाइटेड नेशंस हो कहीं भी ये चीज़ें मानना बड़ा मुश्किल है। इसीलिए अभी तक ख़ास शक्ति जो Israel में रहा है, चाहे राइट विंग हो या थोड़ा लिबरल हो, सबके ये कहना है कि एक लक्ष्मण रेखा है जिसको हम पार नहीं करेंगे। यह चीज़ कहेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय हमारी जो एक पहुंच है वो नहीं हो पाएगा। अमेरिका, यूरोप ऐसे देशों में भी इसके खिलाफ सब कहना लोग शुरू करेंगे। तो इसीलिए हमें इस लक्ष्मण रेखा को पार नहीं करना चाहिए। सबसे बड़ी जो चेंज है इस वक्त, पिछले तीन चार चुनाव हुए जिसमें कहीं किसी की बहुमत नहीं आई थी, तो Netanyahu के साथ जो बड़ी परेशानी है कि वो एक केस में हार गए हैं, उनकी जेल के सजा होने की अब हुक्म हो चुकी है, हुक्म हो चुकी है, वो रुका हुआ है।
आशंका, हाँ, हुक्म हो चुका है। हम्म,
और इस तरह से उन्होंने अलाइन किया, क्योंकि अगर वो पार्लियामेंट से पारित कर लेता है कि सुप्रीम कोर्ट जो फैसला दिया गलत है और हमारा ये प्राइम मिनिस्टर कोई गलती नहीं की, तो सुप्रीम कोर्ट को इसको मानना पड़ेगा।
वो उन्होंने पारित करवा लिया, वो उन्होंने पारित करवा लिया, वहां की पार्लियामेंट ने पारित कर दिया वो बिल।
पारित पारित हाँ, पर अभी भी उस पर बहुत सारे और भी चीज़ें हैं देखनी पड़ेगी।
हम्म,
इतना आसान नहीं है पारित करने के बाद सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, उसका क्या निष्कर्ष कैसे निकलेगा, वो देखने की बात है।
जी,
पर बुनियादी कदम ले चुके हैं।
जिसके बाद इतना विस्फोट हुआ फिर से।
विस्फोट हुआ, पहले भी हुआ था, अभी अब फिर हुआ है।
जी, हम इस, आप इजरायली रिजर्विस्ट की जो हम बात कर रहे थे, वो खबर भी आ, हमने दर्शकों के साथ साझा की है ताकि उनको ये पता चले कि आ, ये जो है चेहरे हैं इजरायली रिजर्विस्ट के। तो ये इजरायली रिजर्विस्ट होते क्या हैं?
देखिए, आपने जो कहा मिलिट्री सर्विस में सबको जाना पड़ता है, ये तो बत्तीस महीने तो चौबीस महीने आपने जो अभी जिक्र किया, तो उसमें एक ख़ास बात यह है कि जब जंग होता है तब ये फिर आर्मी में शामिल होते हैं और हफ़्ते में एक या दो दिन सबको आर्मी में देना पड़ता है रिजर्विस्ट को। उनका कंपलसरी ड्यूटी कहिए, वॉलंटरी ड्यूटी कहिए, सब वो करते हैं। तो Israel के आर्म फोर्सेस की ताकत, लड़ने की ताकत इन रिजर्विस्ट के बिना हो नहीं सकता।
यही लोग हैं।
यही लोग हैं।
जी।
और ख़ास तौर से जो एयरफोर्स के हैं उसमें रिजर्विस्ट के बिना बहुत सारे हवाई जहाज़ चलाना उनके लिए संभव नहीं होता होगा।
जी।
और इसीलिए जनरल्स का कहना ये है, जो रिटायर्ड जनरल्स है, उन्होंने ये कहा है कि अगर ये चला तो Israel कोई जंग करने का क्षमता नहीं रखेगा। एयरफोर्स में और भी दिक्कत यह है क्योंकि ये प्रोफेशनल फोर्सेस है, इनकी काबिलियत जो होती है आसानी से आप डुप्लीकेट नहीं कर सकते।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो यहाँ पर दस हज़ार रिजर्विस्ट ने मना कर दिया और एक हज़ार आर एयरफोर्स की रिजर्विस्ट ने कहा कि हम ड्यूटी नहीं करेंगे। तो सवाल है कि ड्यूटी कंपलसरी है या ड्यूटी कंपलसरी नहीं है, ये भी सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा अगर इसमें आगे आते हैं।
हम्म। जी।
पर ये आर्म्ड फोर्सेस के अंदर दरार पड़ना Israel के लिए बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि ईरान के ख़िलाफ़ वो लड़ाई करना चाहते हैं। आप जानते ही हैं, लगातार बयान आता है कि हम जाके ईरान का पूरा शक्ति ख़त्म कर देंगे।
जी। लगातार हम्म। हम्म।
तो ऐसी कोई लड़ाई, चाहे सीरिया के साथ जो बॉर्डर पे चल रही है, ये तो ईरान के साथ करना चाहे तो आर्मी रिजर्विस्ट के जो सिवा इसको करना बड़ा मुश्किल है।
जी। जी।
तो इसीलिए सवाल सिर्फ ये नहीं है कि आम जनता इस चीज़ के खिलाफ है, बहुत बड़ा हिस्सा इसके खिलाफ है, आर्मी के अंदर दरार पड़ गया।
क्योंकि यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं ये भी बताना चाहूँगी दर्शकों को कि कुछ हिस्से ऐसे हैं Israel में भी जो इस कंपलसरी सर्विस से बाहर होते हैं। वो रिलीजियस सेक्शन है जो कहते हैं कि हमें तोरा का पाठ करना है और उन्हें ये छूट मिली हुई है और उनका एक सबसे बड़ा जो पॉलिटिकल आउटफिट है वो बेनगवीर हैं जो सरकार में इस समय शामिल हैं। तो एक ये भी कॉन्फ्लिक्ट है जो लंबे समय से चल रहा है, जिस पे हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि एक तरफ ये लोग हैं जिनके पास कंपलसरी सर्विस है, जाना ही जाना होता है, और दूसरी तरफ सत्ता उनके पास भी है जो धार्मिक आधारों पे जिनको ये छूट मिली हुई है, तो वो भी एक टकराव हमें Israel में देखने को मिल रहा है।
तो ये ये जो है सेक्युलर इजरायलीज और जो रिलीजियस इजरायलीज के बीच में एक बहुत बड़ा सवाल हमेशा रहा है। तोरा पाठ करने के लिए आर्मी में भर्ती नहीं होते हैं और सबको भर्ती होना पड़ता है। एक बहुत दिन से एक तनाव इनके बीच में रहा है कि ये एक झूठा कहेंगे बहानेबाजी करके ये लोग जो है अपने आर्मी में भर्ती नहीं होते।
हम्म।
जब हम भर्ती होते हैं, हम लड़ाई करते हैं देश के लिए। अब जानते हैं देश का मतलब अरब लोगों के खिलाफ।
जी।
तो ये एक टेंशन जो रहा है, ये और भी इसको क्या कहेंगे, और भी इस टेंशन को बढ़ा रहा है, क्योंकि रिलीजियस इन शक्तियों के प्रति सेक्युलर ज्यूज का, जो अपने आप को सेक्युलर समझते हैं, कोई उनके प्रति प्रेम नहीं है।
जी।
वो समझते हैं बड़े ऐसे लोग हैं जिनके साथ हमारा उठना बैठना संभव नहीं है।
तो एक बात तो जो साफ दिखाई दे रही है कि इस पूरे हफ्ते में जिस बड़े पैमाने पे लोग उतरे हैं, Netanyahu और बेन गवीर की सरकार को बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। और यहाँ मैं ये भी उल्लेख करना चाहूंगी कि अमेरिका में भी जो अमेरिका Israel के साथ खड़ा रहा, Netanyahu के साथ खड़ा रहा, उसे भी बोलना पड़ा, व्हाइट हाउस को स्टेटमेंट देना पड़ा कि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट को अंडरमाइन किया जा रहा है वो ठीक नहीं है। इसी बीच ये जो खबर है प्रबीर, ये भी एक बहुत भड़काने वाली है, क्योंकि पहली बार इस तरह से हजार की संख्या में लीड करते हुए बेन गवीर अल-अक्सा मस्जिद में गए, ठीक उसी समय जब इतना बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है। इसके पीछे क्या कारण होगा?
देखिए, ये तो बेन गवीर और उसकी पार्टी, एक पार्टी ने और एक पार्टी है जो भी इसी किस्म की है, इनका हमेशा प्रोवोकेशन करने की आदत रही है। आपको याद होगा वहाँ पर एक वीपिंग वॉल, वेलिंग वॉल एक है जो कहते हैं उस मंदिर का है जो रोम तोड़ा था, मुसलमान ने नहीं तोड़ा था, रोम ने तोड़ा था, <laughs> ठीक है ना।
हम्म हम्म हम्म
तो वहाँ जाके वो हर बार प्रोवोकेशन करते हैं, जबकि जुम्मा जुम्मा को प्रेयर्स होते हैं, ये तो आप जो ईद की प्रेयर्स होते हैं, इस पे हमेशा प्रोवोकेशन करते हैं।
जी जी तो लगातार अल-अक्सा मस्जिद जो है उनके निशाने पर है, Israel के,
तो वो घटना निशाने पे है। का ख़ास उनका ये कहना है कि हमें फिर मंदिर खड़ा करना है जो कि जूइश टेम्पल्स थे यहाँ पे, जिसको मुसलमानों ने नहीं, रोम ने गिराया था और किसी ने गिराया था।
रोम के गिराया था।
इनसे इस इस अल-अक्सा मॉस्क का कोई लेना देना नहीं है।
जी।
तो इसीलिए ये पुराना प्रोवोकेशन हमेशा बेन गवीर करते हैं और दूसरे इनके जो क्या कहेंगे एलाइज हैं वो भी करते रहते हैं। तो तो देखना पड़ेगा, क्योंकि ये अगर करना चाहेंगे, अल-अक्सा में हाथ देंगे, तो पूरी जो मुसलमान दुनिया है गुस्सा होगा, गुस्सा बाहर आएगा और इसकी जो रेपरकशंस होगा कि जो this is suppose to be the third holiest स्थान, मुसलमानों के लिए तीसरा सबसे होली स्थान अल-अक्सा है।
गुस्सा वो बाहर आएगा।
तो ये इसकी आंच जो है सिर्फ Israel तक सीमित नहीं रहेगा, इस पे पूरी यूरोप, अमेरिका के जो पॉलिटिकल पोजीशंस रहे हैं Israel के साथ खड़े होने का, इसमें भी काफ़ी गंभीर धक्का पहुँचने वाला है। इसीलिए कहाँ तक Netanyahu इनके साथ इन चीज़ों में शामिल होंगे देखने की बात है, क्योंकि उनकी तो अपनी बचाव जो है, अपना चमड़ा बचाने की कोशिश में वो लगे हुए हैं।
जी। हम्म।
इसीलिए उनका ये करवट जो है राजनीति में सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, ये करवट अपने बचाव के लिए है। बेन गवीर वगैरह जो चाहते हैं उसके वजह से नहीं है।
हम्म।
पर जिस तरह से पहली बार हमें फूट देखने को मिल रही है Israel की जूइश पॉपुलेशन के अंदर, जिसको अपने आप को सेक्युलर जूस और जिसको रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट जूस कह सकते हैं, उनके बीच में ये दरार इस तरह से हमने पहले कहीं कभी नहीं देखा।
जी। जी।
और ये अगर बढ़ता है तो इजरायली स्टेट के लिए एक संकट पहुँचने की संभावना है और इसका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसका एक इम्पैक्ट होगा, जो इम्पैक्ट आपने जो कहा अमेरिका और यूरोप के देशों ने कहना शुरू कर दिया।
कहना शुरू कर दिया। तो निश्चित तौर पे ऐसा लग रहा है कि Israel एक गहरे राजनीतिक संकट की तरफ बढ़ चला है और इस संकट से बाहर निकलने के लिए फिलहाल Netanyahu की सरकार के पास कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि सात महीने से ये क्राइसिस चल रहा है, तीन चार महीनों से बहुत ज्यादा, और लोग जिस संख्या में बाहर आए हैं और बार-बार Israel में जब डेमोक्रेसी की बात हो रही है तो हमें हर समय फिलिस्तीन की जनता भी याद आती है। <coughs> लेकिन आज हम अपनी चर्चा Israel पर ही रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।
Israel की जूइश पॉपुलेशन के दरार पर कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर भी एक पोर्शन जिनको वो अरब इजरायली कर कहते हैं, वो एक्चुअली फिलिस्तीनी है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, Israel के भीतर जो संघर्ष चल रहा है वह बहुत बड़ा संदेश दे रहा है। सबसे पहला संदेश ये कि Israel जो अमेरिका के साथ मिलकर फिलिस्तीन और तीसरी दुनिया के देशों के लोकतंत्र पर खतरा पैदा करता है, अलग ढंग से एक्ट करता है, वही Israel, वहां की जनता अपने देश में लोकतंत्र को बचाने के लिए, सुप्रीम कोर्ट की संप्रभुता को बचाने के लिए सड़कों पर उतरती है और वह नहीं चाहती कि वहां पर एक शख्स खुद को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट और लोकतंत्र से खिलवाड़ करे। और दूसरा संदेश बहुत साफ है कि Israel का सहयोगी अमेरिका जब देखता है कि वाकई लोकतंत्र पे खतरा है, उसकी छवि पे खतरा है, तो वो खुद Israel को संदेश देता है कि यह रास्ता सही नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति बहुत दिलचस्प है और इसके तमाम पेचोखम, इसके जो अंदर की कहानियां हैं, उन्हें जानने के लिए, देखने के लिए शेयर करिए, लाइक करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।